नमस्कार किसान साथियों, मैसी की तरफ से बहुत ही शानदार Tractor लॉन्च किया गया है, एकदम नया।
बिना अगले पहियों में भी है। और जब अगले में तो वो भी नहीं
पहले 28 आता था, साठ अट्ठाईस, अब ये साठ छब्बीस max pro low high medium gear box के साथ है। Tractor की आवाज़ देखो कितनी शानदार है।
वाले ढाल पे थोड़ा सा ये चढ़ाया था थोड़ा सा।
किसान साथियों, ये है Massey Ferguson की तरफ से आने वाला साठ अट्ठाईस MaxPro. शानदार लुकिंग, काफ़ी लंबाई में काफ़ी ज़्यादा है Tractor. अगर थोड़ा भारी इंप्लीमेंट भी आप पीछे टांग देंगे तो आगे से नहीं उठेगा। Tractor की कुल लंबाई 2920 एम एम है। Tractor का व्हील बेस 1520 एम एम है और Tractor का कुल वजन बिना बम्पर के, बिना बढ़ाए हुए 1000 किलो है। शानदार लाइटिंग, काफ़ी बड़ी बड़ी जालियां आगे दी गई हैं कूलिंग सिस्टम को मैनेज रखने के लिए। और किसान साथियों, Tractor का अगला टायर आपको पाँच बारह का मिलता है, पिछले टायर आपको आठ अठारह के मिलते हैं। Mini Tractor है, फोर व्हील ड्राइव Tractor है, मतलब फोर बाई फोर। आज इस वीडियो में इस Tractor की पूरी टेक्निकल इन्फॉर्मेशन और डिटेल बताई जाएगी। किसान साथियों, Tractor कुछ इस तरह के सिंगल पीस बोनट के साथ आता है जो कि मैकेनिकली खुलता है, मतलब इस Tractor के बोनट के अंदर आपको हाइड्रोलिक जैक लगे हुए नहीं मिलते, ये मैकेनिकली ऊपर उठता है। दूसरी बात यह है, इसका जो हुड है ये लोहे का नहीं है, प्लास्टिक का है या फाइबर का है। ये जो शील्ड आप देख रहे हैं लगी हुई, ये साइलेंसर से इसका प्लास्टिक गर्म ना हो उसकी वजह से लगाई गई है, क्योंकि इसका जो बोनट है वो प्लास्टिक का बनाया गया है। अगर बात की जाए इसके इंजन की, तो इसके अंदर आपको 26 एच पी, 2600 इंजन रेटेड आरपीएम, तीन सिलेंडर, नेचुरली एस्पायरेटेड मतलब नॉन टर्बो, 1318 सीसी का इंजन मिलता है, जिसका बोर 78 एम एम और स्ट्रोक बयानवे एम एम दिया गया है। किसान साथियों, इस Tractor में मित्सुबिशी कंपनी जो कि जापान की है, जापान की टेक्निक वाला इंजन काफ़ी शानदार लगाया गया है, जो कि वाइब्रेशन फ्री है और काफ़ी कम आवाज़ करता है चलते समय, मतलब बहुत ही भरोसेमंद है। काफ़ी सारे ट्रैक्टर्स में मित्सुबिशी कंपनी के इंजन आते हैं। इसी प्रकार इस Tractor के पंप को भी मित्सुबिशी खुद डिज़ाइन करती है, ये माइको बॉश कंपनी का नहीं है, इनलाइन पंप है, लेकिन खुद मित्सुबिशी द्वारा बनाया गया इनलाइन पंप इस Tractor के अंदर आता है। साथ ही में आपको डीजल फिल्टर दिया गया है सिंगल, वाटर सेपरेटर की सुविधा Tractor के अंदर नहीं दी गई। किसान साथियों, Tractor के अंदर आपको ड्राई टाइप का मतलब सूखा वाला एयर फिल्टर मिलता है, जो कि डुअल एलिमेंट है। इसके अंदर दो जालियां लगी हुई हैं, उनसे वो हवा को शुद्ध करता है। दूसरी बात कि इस Tractor के अंदर आपको चोक सेंसर भी मिलता है। अगर ये वाला फिल्टर आपका चोक हो जाता है तो आपके डैशबोर्ड पर इंडिकेट कर दिया जाएगा कि आपको फिल्टर की सफाई की आवश्यकता है।
कूलेंट विद ओवरफ्लो रिजर्वोयर का डब्बा दिया गया है, बॉक्स दिया गया है, जिससे कूलेंट खुद से ही डल जाता है, खुद से ही रिजर्व हो जाता है। आपको बार बार कूलेंट डालने की आवश्यकता नहीं पड़ती। रेडिएटर में डबल जाली दी गई है, मतलब एक तो रेडिएटर है आपका नॉर्मली, तो रेडिएटर के आगे आपको एक अलग से जाली दी गई है जिससे रेडिएटर के अंदर कूड़ा करकट वगैरह ना फंसे। ये यहाँ पर एक अलग से जाली लगाई गई है। और साइलेंसर से आने वाला जो पाइप है उसको हीट प्रूफ कपड़े से लपेटा गया है, क्योंकि फाइबर का हुड है, फिर वही बात है, फाइबर का हुड है वो उससे जलेगा नहीं, इसी वजह से इसमें हीटिंग हीट प्रूफ जो कपड़ा आता है उसके साथ इसको लपेटा गया है, जिससे गर्म होकर आपके Tractor के हुड को कोई नुकसान ना पहुंचे। अगले टायर मैंने आपको बता दिए पाँच बारह के मिलते हैं, छब्बीस एच पी कैटेगरी के Tractor के लिए ठीक ठाक है, एक Mini Tractor के लिए। किसान साथियों, Tractor के अंदर डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग आता है। सबसे अच्छी बात मुझे इस Tractor के अंदर लगी कि एक Mini Tractor होते हुए भी इसके अंदर आपको डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग मिलता है। अगला वाला एक्सल में ग्रीस करने की कोई आवश्यकता नहीं है, पूरा का पूरा तेल में डूबा हुआ है। दूसरी बात यह है कि इस Tractor का पावर स्टीयरिंग में पिछले हिस्से का ही तेल चलता है, अलग से डब्बा दिया हुआ नहीं है। हाइड्रोलिक पंप और पावर स्टीयरिंग पंप टेंडम है, अलग अलग है, दोनों चीज़ें मेंटेनेंस फ्री रहती हैं, इंजन पर भी कम प्रेशर लगता है। किसान साथियों, सबसे अच्छी बात है Tractor का स्पेस, बहुत ही ज़्यादा जगह है सीट और स्टीयरिंग व्हील के बीच में, फुटरेस्ट वगैरह के लिए, क्लच ब्रेक पैडल के पीछे काफ़ी अधिक जगह दी गई है। एडजस्टेबल सीट है, काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल Tractor है और दोनों साइडों में क्लच के पैडल के आगे और ब्रेक के पैडल के आगे आपको हीट शील्ड मिल जाती है, जिससे इंजन की गर्मी किसान भाई के पैरों तक ना पहुंचे। काफ़ी अच्छा शानदार डिज़ाइनिंग है। यहाँ पर Tractor में किस जगह पर कितने ग्रीसिंग पॉइंट है उसके बारे में जानकारी दी गई है, वीडियो को रोक के आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। 12 volt DC mobile charging port आपको यहाँ दिया गया है। साथ ही में आपको ये जो वॉल्व दिख रहा है ये आपको हाइड्रोलिक उठने और गिरने की गति को कम और ज़्यादा करने के लिए वॉल्व है। अगर कोई भारी इंप्लीमेंट आपके Tractor के पीछे लगा हुआ है तो उसके लिए ये काफ़ी यूज़फुल फीचर होता है। काफ़ी अच्छे लीवरों की पोजीशन है। यहाँ पर फोर व्हील ड्राइव से टू व्हील ड्राइव और टू व्हील ड्राइव से फोर व्हील ड्राइव में कन्वर्ट करने के लिए एक लीवर दिया गया है। सीट पे बैठे बैठे ही आप लगभग सभी लीवर्स को ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पर कौन से गियर में कितने आरपीएम पर कितनी स्पीड में आपका Tractor आगे पीछे चलता है उसके बारे में जानकारी है। वीडियो को रोककर आप इसे भी अधिक जानकारी के रूप में पढ़ सकते हैं। Tractor के अंदर मल्टी प्लेट तेल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक मिलते हैं। छोटे Tractor में काफ़ी कम देखने को मिलती है इस तरह की सुविधा। डिफरेंशियल लॉक भी इस Tractor के अंदर दिया गया है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है।
किसान साथियों, पिछले हिस्से की बात करते हैं तो Tractor का फ्यूल टैंक, डीजल टैंक पीछे रखा गया है जो कि फाइबर का है। इससे आपके पान टंकी में उमस नहीं बनती और डीजल में पानी नहीं बनता, तो इसकी वजह से इसमें वाटर सेपरेटर की कोई आवश्यकता नहीं जाती। लॉक वाला ढक्कन है, लॉक कर सकते हैं, लगभग सभी Tractor में लॉक वाला ढक्कन ही आता है। 25 लीटर की कैपेसिटी है, शानदार इंडिकेटर है Tractor के पिछले वाले आप देख सकते हैं। और दूसरी साइड में आपको प्लाउ लैंप और इंडिकेटर एक कॉम्बो मिल जाता है। किसान साथियों, Tractor का पिछला वाला एक्सल इनबोर्ड रिडक्शन टाइप की तकनीक का सीधा एक्सल दिया गया है, जो कि जीरो ग्रीसिंग पॉइंट के साथ आता है। मतलब Tractor का पिछला हिस्सा पूरी तरह तेल में डूबा हुआ है, इसमें आपको ग्रीसिंग पॉइंट नहीं मिलते, ना ही ग्रीस करने की कोई भी आवश्यकता आपको पड़ेगी। काफ़ी अच्छा है, काफ़ी शानदार टेक्निक इसके अंदर दी गई है। अगर बात की जाए लिफ्ट कैपेसिटी की, तो Tractor के अंदर आपको 740 किलोग्राम की लिफ्ट कैपेसिटी दी गई है, जो कि एक Mini Tractor के लिए काफ़ी अच्छी होती है। और दोनों ही लिंकों पर आपको लिंक लेवलर अलग-अलग दिए गए हैं। ये सुविधा बड़े ट्रैक्टर्स में भी नहीं आती, छोटे Tractor में दोनों ही लिंकों पर अलग-अलग लिंक, लिंक लेवलर दिए गए हैं, काफ़ी अच्छी बात है। Tractor का हिच भी देख लो, काफ़ी नीचा है, लेकिन एक ठीक-ठाक तरह का हिच Tractor के अंदर डिज़ाइन किया गया है। Tractor के अंदर आपको दो सेंसिंग पॉइंट मिलते हैं आपके Tractor के हाइड्रोलिक पर लगे हुए इम्प्लीमेंट को मिट्टी के अनुसार सेंस करने के लिए। सीड ड्रिल अगर आपको चलानी है या छोटा वाला कल्टीवेटर आपको चलाना है तो उसके लिए काफ़ी अच्छा है। पीटीओ का गार्ड दिया गया है। बात की जाए अगर पीटीओ की, तो इसके अंदर आपको 19.5 एचपी की 6 स्प्लाइन 540 आरपीएम वाली पीटीओ मिलती है, जो कि अपने 540 आरपीएम 2450 इंजन रेटेड आरपीएम पर और 540 इकोनॉमी आरपीएम 1771 इंजन रेटेड आरपीएम पर निकालती है। डुअल स्पीड पीटीओ 540 और 750, जिसे आप 540 इकोनॉमी भी बोल सकते हैं। किसान साथियों, Tractor के लीवर्स को किसान साथी अपनी सीट पर बैठे-बैठे ही ऑपरेट कर सकता है, तो उन्हीं के बारे में जानकारी लेते हैं। यह है Tractor का main gear lever, one two three और रिवर्स। आप देख सकते हैं Tractor के अंदर आपको 9 गियर आगे जाने के लिए, 3 गियर पीछे जाने के लिए पार्शली सिंक्रोमेश तकनीक दी गई है, जो कि एडवांस टेक्निक है। सिंक्रोमेश गियर शिफ्ट करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, आवाज़ भी नहीं आएगी। साथ ही Tractor लो हाई मीडियम के साथ आता है। ये जो गियर लीवर है ये लो हाई मीडियम वाला लीवर है, पिछला वाला ये मेन गियर लीवर है और ये है low high medium gear lever. यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है हाई, उसके पीछे मीडियम, उसके बाद न्यूट्रल और उसके बाद लो। मतलब नो गियर आगे जाने के लिए, 3 गियर पीछे जाने के लिए। काफ़ी अच्छी गियर स्पीड का कॉम्बिनेशन इस Tractor के अंदर दिया जा रहा है। आपके Tractor में आने वाली डुअल स्पीड पीटीओ को मैनेज करने के लिए ये येलो कलर का लीवर है। आगे करने पर 540 स्टैंडर्ड आरपीएम, बीच में न्यूट्रल और पीछे करने पर 750 पीटीओ के आरपीएम आपको मिलते हैं, जिसे आप 540 इकोनॉमी भी बोल सकते हैं।
किसान साथियों, ये है Tractor का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, कुछ एनालॉग क्लस्टर्स के साथ आता है, जो कि काफ़ी अच्छी लुकिंग, अट्रैक्टिव लुकिंग है। बहुत ही छोटा सा स्टीयरिंग व्हील है मैसी के लोगों के साथ, डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग है, तो स्टीयर करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होने वाली है, मलाई की तरह चलेगा एकदम। यहाँ पर कॉम्बो स्विच दिया गया है lighting indicator, lower beam, upper beam, horn के लिए कॉम्बो स्विच है, एक ही स्विच में काफ़ी सारे फंक्शन दिए गए हैं। दूसरी साइड में आपको पार्किंग के लिए एक स्विच मिलता है, मतलब चारों इंडिकेटर एक साथ ऑन करने के लिए ये वाला स्विच यहाँ पर आपको दिया गया है। किसान साथियों, राइट हैंड साइड पे आपको हैंड रेस, हाथ से आपके Tractor को एक्सीलरेट करने के लिए लीवर यहाँ पर मिल जाता है। नीचे आपका डैशबोर्ड लगभग बिल्कुल खाली है। यहाँ पर आपको सिर्फ एक की सॉकेट मिलता है, जो कि चाबी आपके Tractor को स्टार्ट करने के लिए। दूसरी अच्छी बात यह कि Tractor का बंद होना भी चाबी से ही सेट किया गया है। नीचे पार्किंग ब्रेक, हैंड ब्रेक जिसे आप बोल सकते हैं, मतलब Tractor चाबी से ही स्टार्ट होता है, चाबी से ही बंद होता है, जो कि ये काफ़ी अच्छी बात है। Tractor के अंदर आपको सिंगल क्लच मिलता है डायफ्राम टाइप का, डुअल क्लच या डबल क्लच का ऑप्शन नहीं है, सिंगल क्लच है। किसान भाई के राइट हैंड साइड पे हाइड्रोलिक सिंगल लीवर वाली दी गई है, मतलब एक ही लीवर में आपको ड्राफ्ट और पोजीशन के सेटिंग मिलते हैं। किसान साथियों, यही सब कुछ था Massey Ferguson 6026 MaxPro के बारे में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Tractor की कीमत साढ़े पाँच लाख रुपए रखी गई है, कीमत फिक्स नहीं होती, ऊपर नीचे चलती रहती है। अगर आप वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो कृपया हमारे पेज को फॉलो करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।